दोस्तों वैसे तो जीवन में कुछ न कुछ जानने और देखने की इच्छा हर जीव की होती है एक तालाब की मजली भी समंदर देखना चाहती है यदि बात मनुश्य की की जायत इसके दिमाग में तो पूरे ब्रहमांड को जानने और इसे देखने की इच्छा हमेशा से रही है तभी तो प्राचीन काल से हमारे रिशी मुनी ग्रहों नक्षत्रों पर अध्यन करके ग्रंथ लिखते आये हैं पर आज का मनुश्य दो कदम आग जाकर ब्रहमांड को अपनी आखों से देखना चाहता है आज से लगबग चार दशक पहले भी बैग्यनिकों ने हमारे ग्रह परत्वी के बाहर देखने के लिए एकोपाय सोचा और सौर मंडल में मौचूद सभी ग्रहों और उनके चांदों और हमारे सूरी मंडल की सिमाओं को देखने के लिए एक ऐसी चीज़ का निर्मान किया जिसके सहारे हम सोरमंडल के बागी ग्रहों पर और सोरमंडल के बाहर क्या है ये देख सकें और उनका अध्यान कर सकें एक अंत्रिक्ष मुसाफिर को सफर के लिए तयार किया गया जिसे हम वॉईजर 2 के नाम से जानते हैं जिसका सफर पिछले 46 सालों से बिना रुके बिना थके आज तक जारी है जिसने हमें हमारे पडोसी ग्रहों शुद्र ग्रहों उलकाओं और भी नजाने कितने रहस्यों से रूबरू करवाया है इस अंत्रिक्षियान के योगदान को ये मान और जाती जब तक इस धर्ती पर है तब तक याद रखीगी इसने अपनी यात्रा के दौरान हमारी आख और कान बनकर हमें सौरमंडल और इसके बाहर के अनेक ग्रहों और उनके चंद्रमाओं की ऐसी ऐसी तस्वीरे भेजी हैं जो हम कभी कलपना भी नहीं कर सकते थे इस अंतरिक्ष यात्री ने अपने इस यात्रा में क्या-क्या दिखा और क्या-क्या सहा है यह हम आज इस वीडियो के माद्ध हम से जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं एक ऐसा सफर जिसमें हम एक अंदेखी अंजाने और विरान दुनिया के वो रहसे दिखेंगे जो हमें इस अंतरिक्ष यान ने दिखाए हैं इस अंतरिक्ष मुसाफिर ने दिखाए हैं नासा के कारेयले में सभी वेगैनिक बड़े उतसाहित और इस मिशन को लेकर ठोड़े चिंतित भी थे नासा ने एक साथ दो मिशन तयार किये थे शायद इसलिए कि यदि एक यान में कोई खराबी आ जाये तो दूसरा उनके उद्धिश की पूरती कर सके इन मिशन्स का सब वाइजर टू की रफ़तार को थोड़ा धीमा तकि ये बाहरी गरहों के चंद्रमाओं और उनके धरातल को अच्छे से जान सके और उनका अराम से अध्यन कर सके इन दोनों बहायों के सफर में वाइजर टू को पहले रवाना होना था 20 अगस्त 1977 को और ठीक इसके 15 दिन वाइजर बन को रवाना होना था आखिर रवानकी का वक्त आ गया था जिस तरह से कि युद्धाए कैसे युद्ध में जा रहा हो जहां से उसका लोटना संभव न हो वैसे ही मुसाफिर वी अपनी आखरी मुलाकात के लिए खड़ा था विग्यनिकों के साथ साथ पूरी द यह हमारे सोर्मंडल और ब्रह्मांड के नए नए रहस्य को भी उजागर करता हुआ एक दिन अनंत ब्रह्मांड में कहीं खो जाएगा और इस दोरान यह दिये किसी सभ्यता को मिला जो इसके इंसान की तरह इसके अंदर भेजे गई संदेश को पड़ पाएं तो शायद यह हमारी दुनिया की तरफ से उस दुनिया को एक संदेश होगा जिसका शायद कोई जवाब कभी भविश्य में हमें मिल भी जाएं परन्तु उससे पहले इसको ब्रह्मांड में बहुत लंबा सफरते करना था जब प्रत्वी से यह रवाना हुआ था तब इसका मकसद जजबे के साथ अपनी पूरी उर्जा के साथ अंतृक्ष के इस लंबे सफर की ओर चल पड़ता है अंतृक्षियान काफी हद तक अपने भाई वॉयजर वन की ही तरह था यगन इसके साथ ही इसका रास्ता और रूट वॉयुजर वन से बिलकल अलग होने के साथ-साथ गती में परिवर्तन आया और इसे गती का उप्योग करके इसने अपने आपको यूरेनस यानी आरून ग्रह की और मोड़ लिया जिसकी जानकारे जुटाने और अध्यन करने के मकसद से इस मिशन को लॉंच किया गया था ये पहला मानव निर्मित अभियान ये कोई वस्तू थ इनकी वरून ग्रह तक पहुच कर उनकी जानकारियें खटा कर रही थी और उनका अध्यन कर रही थी यहां तक पहुचने में इस अंत्रिक्ष्यान की सायता एक विशेश ग्रहिक परस्तिती ने की और वो परिस्तिती ऐसी थी कि सभी ग्रह उसके मार्ग के हिसाब से एक एक साल दस महीने और बीस दिन का सफर पूरा करके लंबी यात्रा के बाद ये अंत्रिक्षियान नौ जुलाई उनने सोने आसी को जुपिटर के काफी नजदीक पहुचा दोनों यानों ने ब्रस्पति ग्रह के बेहदी साफ और दिल्चस्प जानकारियां भीजे वाइजर य कि सीनियर वेगयनिक एड स्टोन का कहिना है कि वाइजर अभीहान ने सोर मंडल को लेकर हमारे तमाम ख्याल गलत साबित कर दिये पहले हमें लगता था कि केवल धर्ती पर ही सागर मौचूद है पर वोईजर ने हमें बताया कि ब्रस्पति गरह के चंद्रमा यूरोपा पर भी मोटी बरफ की परत के निचे विशाल सागर मौचूद है बोईजर यानो ने शनीगरह के बारे में भी कई चुकाने वाले खुला सेखिये उसने शनीगरह के चलो यानी रिंग्स की कई तस्वीरे भेजी और हमें बताया जो एतेईन और मीथेन से मिलकर बने हुए है वाईजर अभियान के जरिये हमें शनी के छोटे से चंद्रमा इनसलेडस के बारे में कई प्रमुक जानकारियों के बारे में पता चला वैग्यानी के ब्रस्पती ग्रह को कई दश्कों से दुर्बीन और आँखों के माध्यम से देख रहे थे लेकिन वाईजर टू ने जुपीटर ग्रह की कई आश्चर जनक तस्वीरे हम तक पहुँचाई जिनमें हमें विशाल काई लाल धबा नहसरा रहा था जो कि जुपीटर ग्रह पर चलने वाला एक बहुती बड़ा तुफान है इसके साथ ही जुपीटर पर कई छोटे छोटे तुफान होने के भी हमें संकेत मिले जब यह जुपीटर के पास से गुजरा तो उसने वहां की तस्वीरों को अपने कैमरे में कैद कर लिया अपनी खोजबीन के दोरान अंतरिक्षियान ने जुपीटर के कई चंद्रमाओं की खुबसूरत तस्वीर हम तक पहुँचाई सबसे ज़्यादा हैरान करने वाली खोज जुपीटर के चंद्रमा आयो पर सक्रिय जौला मुखी थी जिससे निकलने वाला लाव और धुआ सते से 300 किलोमेटर तक फैला हुआ था जिसके अधिक तमगती एक किलोमेटर परती सेकिंड थी इस वालकानों से निकलने वाले पदार्त गंधग, आक्सिजन, सोडियम, जुपीटर ग्रह से लाखो किलोमेटर दूर तक पाए गए हैं गैनिमेट जो की सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा चंद्रमा है वाज़र टू ने जहते वक्त इसकी सते पर दो तरह के मैदान अपने कैमरे में कैद किये एक क्रेटर यानि की गड़ों से बरा हुआ और दूसरे भाग में कई सारे पहाड थे यहां से अपनी खौजबिन के बाद यहां तरिक शियान शनी ग्रह के और रवाना हो चुका था काफी दूरी तेह करने के बाद वाज़र टू 25 अगस्ट 1981 को शनी ग्रह के निकट पहुचा था आज अगर सौर मंडल में जीवन की सबसे अधिक संभावना कहीं मौजूद है तो शनी ग्रह के चंद्रमा इंसलेडस पर है वाज़र यानो से ही हमें पता चला कि शनी ग्रह के चंद्रमाओं में अपार संभावना इचीपी हुई है जिसके लिए हमें एक अभिहान भेजने की जरूरत है वाज़र टू ने सेटरन के बाहरी एटमोसफेर के टेंपरिचर और डेंसिटी को मापा था इसके साथ ही शनी ग्रह के कई चंद्रमाओं की तस्वीरे हम तक पहुचाई इसके बाद इसे जाना था अपनी असली मंजिल के और जिसके लिए इसको भेजा गया था इसके अगली मंजिल यूरेनस प्लैनेट था इसके बाद 24 जनवर 1986 को वाईजर टू यूरेनस के करीब पहुच चुका था वह रहत हुए इस अंत्रिक्षियान ने यूरेनस के दस नए चंद्रमाओं की खोज की अधिकतर नए चंद्रमाँ आकार में छोटे हैं जिनको हम टेलिसकोप की मदद से शायद ही कभी देख पाते ये खोज अपने आप में एक एहम खोज थी साथ यहां के वातावरन और इसके वलियों का करीबी से अध्यन किया इससे इसमें यूरेनस के दो नए रिंग्स की खोज की आपको बता दे शनी ग्रही एक मातर रिंग्स यानि चल्लो वाला ग्रह नहीं है यूरेनस के भी छले हैं पर ये छले शनी घ्रह के छलों के मुकाबले बरफ के छोटे छोटे पार्टिकल से बने हुए हैं यूरेनस के पाँच बड़े चंद्रमाओं में से सबसे अंधरुनी मिरांडा नामक चंद्रमा पर 20 किलोमेटर गहरी नहरे पाई गई हैं जो भुगर भी हलचलों से बनी है। इसके बाद यह मुसाफिर अपनी अगली मन्जिल की ओरशर पड़ता है। जो की नैप्चून प्लैनेट था। काफी टाइम अंतरिक्ष में यात्रा करने के बाद यह यान 25 अगस्त 1989 को नैप्चून के पास पहुचा। अब यह यान सोरमंडल के अंतिम छोर पर मौजूद इस अदबुद दुनिया पर आ गया था। धर्ती से ली गई अब्दख की तस्वीरों में नैप्चून काफी छोटा और धुंदला नसरा रहा था। मगर जब इसे पास से देखा गया तो यह एक नई चीज सामने आई। वाइजर ने नैप्चून प्लेनेट पर ब्रस्पती के विशाल लाल धब्बे के जैसे विशाल गहरा धब्बा देखा। पहले से एक बादल समझा गया लेकिन असल में ये बादलों में से एक बड़ा छेद है। इसके बाद वाइजर नेप्चून के मौन ट्राइटन का भी अध्धन किया। इसके बाद इस अंत्रिक्ष यान का ग्रहों की स्टडी का अभियान पूरा हो चुका था। अब इसे निकलना था एक अनंति यात्रा की और एक ऐसे रास्ते पर जिसको पहले किसी ने नहीं देखा था। जहां सिर्फ अंधेरे और ठंड के सिवा अवारा उलका पिंडो के सिवा कुछ नहीं मिलने वाला था। पर उमीद है एक दिन कोई सब्भेताई से देखेगी और हमारा संदेश उन तक पहुँचाएगा। दोस्तों सूरे से बाहर के और बहने वाली हवाओं से सोरमनल के चारों और एक बुलबुले जैसा गहरा बना हुआ है। इस घेरे को हेलो स्पेर कहते हैं और इसकी सीमा से बाहर के अंत्रिक्ष को इंटर स्टिलर मीडियम यानि आई एस एम कहा जाता है। इस अंत्रिक्षान ने साल 2018 में इंटर स्टिलर स्पेस में प्रवेश किया था। इस समय तक इसकी 11 उपकरण काम कर रहे थे। आज के वली संत्रिक्ष मुझसाफिर के चार ही उपकरण काम कर रहे हैं। बाकी के इंस्ट्रुमेंट को एनरजी बचाने के लिए बंद करती है गया है। और आज वाइजर के चार इंस्ट्रुमेंट चालू हैं। इनका इस्तेमाल मेगनेटिक फिल्ट से जुड़े डेटा को इखटा करने के लिए, सोलर बिंड से जुड़े डेटा को इखटा करने और कॉस्मिक रेज के डेटा को इखटा करने के साथ ही उन डेटा को प्रत्वी तक पहुचाने के लिए और हमारे साथ संपर्क बनाए र पर निकल गया आज यान गुप्त अंधेरे में अपने इस एकाकी सफर को कर रहा है जहां देर और ठंड के लावा कुछ नहीं है पर अपने अंधिम समय में भी ये कभी-कभी सुदूर ब्रहमांड की अंधी की तस्वीर हमें भीजता है और हाले में वाज़र टू यान भी हमा यानि कि करीब 15 करूड किलोमेटर जहां से सिगनल आने में भी करीब 24 घंटे का समय लग जाता है और सिगनल को जाने में भी एक दिन से ज़्यादा का समय लग जाता है आज भी वाज़र यान के सेंस्टिव एंटिना इस सिगनल को रिसीव करते हैं उसके बाद वाज़र अं काफी कम्जोर हो जाती है इसके लिए वैगनकों को कई सारे एंटीना के एक डीप नेटवर्क का प्रियोंग करना पड़ता है यानि कि इसके लिए वैगनकों को पूरी प्रती पर अलग-अलग जगह पर बहाँ आप सारे एंटीना लगाने पड़ते हैं और यहीं मजबूत ए बैटरी भी काफी कमजोर पड़ चुकी है यह अंत्रिक्ष यान प्लोटिनियम से पावर्ड बैटरी की मदद से अपने काम को कर रहा है जो प्लोटिनियम के डिके से पैदा हुई हीट एनरजी को इलेक्ट्रिक एनरजी में कनवर्ट करते हैं वोजर यान के प्रोग्राम मैने के अलावाद देखने को कुछ नहीं है इलेक्ट्रिसिट्री बचाकर वोजर यानों को सर्द अंत्रिक्ष में गरम बनायके रखा जा रहा है और अपने आने वाले दस वर्षों में दोनों ही अंत्रिक्ष यानों को बंद करना पड़ सकता है यह मानता के लिए सब से दुख पर फिर भी इस अनंत ब्रमहन में जारी रहेगा शायद किसी और सब्विता को मानता के दूत मिल जाएं फिर वो इन यानों में लगे ग्रामफोन रिकोर्ड के जरिये मानता का संदेश बढ़ सकें वोजर अभिहान के जरिये यह दोनों अंत्रिक्ष मुसाफिर सब्विता यह सिविलाइजेशन एक दिन जरूर इन यानों को पकड़ लेगी और उनसे हमारे रिकॉर्ड को लिकर हम तक कोई संदेश पहुचाएगी यह फिर यूहीं ये गुमनाम अंत्रिक्ष में कहीं खोकर रह जाएंगे कमेंट में लिकर जरूर बताएं एक बार फिर मिलते हैं तब तक लिए नमस्कार जय हिंद जय भारत